मैं doctor Tarang Patel, qualified cancer surgeon, पिछले 25 साल से आपसे हाथ मिला के कैंसर के सामने लड़ रहा हूँ। अब मेरी सेवा अति आधुनिक CIMS HOSPITL अहमदाबाद से उपलब्ध है। हमारा देश दिन प्रतिदिन प्रगति कर रहा है, औद्योगिकरण कर रहा है, शहरीकरण हो रहा है। इसी वजह से शहरी स्त्रियों में स्तन कैंसर का प्रमाण बढ़ रहा है। एक अनुमान है कि हर साल हमारे देश में एक लाख बीस हज़ार महिलाओं को स्तन कैंसर शिकार बनाती है। पचास प्रतिशत मृत्यु दर के साथ हमारे देश में स्तन कैंसर का प्रमाण बढ़ रहा है। एक पहलू यह भी है कि 50 प्रतिशत महिलाओं जिसको स्तन कैंसर हुआ है वो 40 साल से कम है और इस महिलाओं में ये कैंसर आक्रामक और ख़तरनाक होता है। स्तन कैंसर का मुख्य अंग, सारवार का मुख्य अंग ऑपरेशन है और ऑपरेशन के फ़ायदे को बढ़ाने के लिए कीमोथेरेपी, हार्मोन थेरेपी और रेडियोथेरेपी का उपयोग कर सकते हैं। स्तन कैंसर के ऑपरेशन में हम ज़्यादातर कैंसरग्रस्त स्तन को निकाल देते हैं, लेकिन ऐन मौके पर आई महिला को स्तन कैंसर के ऑपरेशन में स्तन बचा के कैंसर को हम निकाल सकते हैं। इसलिए महिला को छोटी गठान लेके हमारे पास पहुंचना है और इसके लिए उन्हें स्तन की जांच तपास नियमित रूप से करनी है और 40 साल की आयु के बाद नियमित रूप से मैमोग्राफी करवानी है। अगर किसी महिला को स्तन में गठान महसूस हो तो वह सर्जन डॉक्टर के पास जाके ठोस निदान करवा ले। आओ सब मिलके स्तन कैंसर पे विजय पाए। धन्यवाद।